Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Dubai tourist visa पर कभी भी आप जो है वो कंपनी के अंदर वर्क ना करें, अदरवाइज़ आपको हैवी अमाउंट में जो है वो फ़ाइन होगा। आज की वीडियो में मैं आपके साथ खुद का एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ। स्पेशली ये एक्सपीरियंस उन लोगों के लिए बेनिफिशियल होगा जो कि ऑलरेडी यूएई के अंदर मौजूद है टूरिस्ट visa पर और जो है वो किसी कंपनी में ट्रायल बेस पर जॉब कर रही हैं। ट्रायल बेस लाइक आपको सबको पता होगा कि कुछ कंपनीज जो हैं वो अगर आपका यूएई का एक्सपीरियंस नहीं होता तो आपको ट्रायल बेस पर रखती हैं। कुछ जो है वो थ्री डेज़ का ट्रायल होता है, कुछ सेवन डेज़ का होता है, कुछ जो है वो वन मंथ का भी कुछ कंपनीज जो है वो रखती हैं। आफ्टर दैट वो आपको ऑफर लेटर देती हैं या आपका visa प्रोसेसिंग करती हैं। तो मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ था, जब मैं न्यू न्यू Dubai के अंदर आई थी तो मैंने कंपनी को ज्वाइन किया। वहाँ पर जो है वो मेरा ट्रायल जो था वो टेन डेज़ का था। टेन डेज़ पूरे होने के बाद उन्होंने मुझे ऑफ़र लेटर जो है वो दिया, ठीक है। उसके बाद जो है वो तकरीबन टेन डेज़ मज़ीद मैंने काम किया, लेकिन उन्होंने मेरी visa प्रोसेसिंग वगैरह स्टार्ट नहीं की थी। मेरा प्रॉपर जो और एक और बात, जो मेरा ऑफ़र लेटर दिया था वो उन्होंने कंपनी से दिया था, मतलब ख़ुद से प्रिंट करके साइन वगैरह करके कंपनी के अंदर तक जो है वो लाइक मैं उनकी एम्प्लॉय थी। गवर्नमेंट के नज़रों में, गवर्नमेंट के जो रिकॉर्ड में मैं उनकी एम्प्लॉय नहीं थी। तो ऐसा हुआ कि कुछ डेज़ में like twenty two twenty first days मुझे हुए और होंगे उस कंपनी के अंदर जॉब करते हुए, तो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर से कुछ लोग जो है वो visit पर आ गए। उन्होंने क्या किया, सबके जो है वो एमिरेट्स आईडी चेक किए। जब मेरी बारी आई तो मैंने उनको बताया कि मेरा एमिरेट्स आईडी अभी नहीं है क्योंकि मैं visit visa पर हूँ और मुझे अभी वर्क परमिट में कन्वर्ट करना है। तो उन्होंने मेरा ऑफ़र लेटर देखा, उसके बाद उन्होंने पूछा कि आप कब से जॉब कर रही हैं। मैंने उनको बताया कि मैंने फ़लाँ फ़लाँ डेट से जो है वो इस कंपनी में डेली आ रही हूँ, जॉब कर रही हूँ। कि आप जो है वो फिफ्टी थाउजेंड दिरहम जो है वो अब आपको फ़ाइन पे करना पड़ेगा कंपनी को भी। तो जो मेरा ऑनर था उनको तो आइडिया था इस बात का, लेकिन मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि फिफ्टी थाउजेंड दिरहम तक जो है वो एक आपको एक अच्छी खासी अमाउंट है, आपको फ़ाइन जो है वो देना पड़ता है। ठीक हो गया। लेकिन रिक्वेस्ट वगैरह की, मैंने भी रिक्वेस्ट की, ऑनर ने भी रिक्वेस्ट की, तो समहाउ जो है वो मामला जो है वो सेटल हो गया, उन्होंने माफ़ कर दिया। बट उन्होंने मुझे यही बोला कि फ़िलहाल आप वापस चली जाएँ और जब तक ये कंपनी आपको ऑफ़र लेटर नहीं दे, लाइक आपको प्रॉपर गवर्नमेंट से ऑफ़र लेटर या प्रॉपर visa आपको लगा के नहीं देती, आप तब तक जो है वो इस कंपनी में जॉब नहीं करेंगी। लाइक आप फ्री ऑफ कॉस्ट कहते हैं, आप फ्री काम कर रही हैं, अगर आपको ये सैलरी नहीं देते तो हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ये आपसे एक महीने का काम करवा ले और फिर आपको कहें कि हम आपको नहीं रखेंगे या ऑफ़र लेटर आपको नहीं देंगे या आपका visa नहीं लगाएंगे, तो आप क्या करेंगी। मैंने कहा वाकई मैं कुछ नहीं कर सकती। तो ये चीज़ आती है कि जब आप, क्योंकि आप न्यू न्यू यहाँ पर होते हैं, आपको एक कंपनी जो है वो रख लेती है ट्रायल बेस पर, आप उधर काम करना शुरू कर देते हो, आप डेली डेली जाते हो। कुछ कंपनी जो है वो एक महीना काम करवा के, तीन महीने काम करवा के तो आपको निकाल देती हैं, तो आप तो वाकई कुछ नहीं कर सकते ना।
तो बेटर यही होगा कि आप जब भी यूएई के अंदर आएँ तो अगर आपको कंपनी ट्रायल बेस का बोलती है तो आप थ्री डेज़ का ट्रायल दें या हद पाँच दिन का ट्रायल दें। उसके बाद एक तो आप visit पर होते हैं, आपके पास डेज़ ही कम होते हैं। दूसरा जो है वो आप इतना ज़्यादा जो है वो टाइम वेस्ट ना करें किसी कंपनी में। अगर वाकई उस कंपनी ने आपको रखना है तो उनको बोलें कि मेरा visa जो है वो दें, मैं तब से आऊँगा, अदरवाइज़ आप किसी और कंपनी में जॉब सर्च करें। और एक और मैं आपको जो है वो सजेशन दूंगी कि जब आप अपने होम कंट्री से यहाँ Dubai के अंदर visit कर रहे हैं जॉब को हासिल करने के लिए, तो आने से पहले ही अपना होमवर्क करके लाइक एक प्रॉपर लिस्ट बना के लाएँ कि किस किस कंपनी में जो है आपने visit करना है, आपने सीवीज़ ड्रॉप करनी है, वॉक इन इंटरव्यूज़ पर जाना है, वो सारा कुछ जो है वो पहले से ही प्लान किया हो तो आपको यहाँ आके ईजी हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ आके टाइम वेस्ट करने पे, घूमने फिरने की बजाय आप पहले जॉब पे फोकस करें, जॉब हासिल कर लें, उसके बाद जो है अब आपके पास टाइम ही टाइम होगा, आप घूम फिर सकते हैं। ठीक हो गया। और अगेन मैं आपसे बोलूँगी कि अगर आप यूएई के अंदर हैं, टूरिस्ट visa पर हैं, तो ये बिल्कुल जो है वो स्ट्रिक्टली जो है वो मना है कि आप वर्क कर सकें। तो टूरिस्ट visa पर कभी भी वर्क ना करें और वरना आपको एक हैवी अमाउंट में फ़ाइन होगा। वीडियो पसंद आए तो उसको ज़रूर लाइक करें। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो मुझसे पूछें, और अगर आपके साथ कभी ऐसा हुआ है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching and bye bye.